Welcome to gardening Vishal. Gardening Vishal के YouTube चैनल पर दोस्तों आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे मौसमी के पौधे में आपके पौधे में फूल नहीं आते, फल नहीं आते। साथ ही साथ जैसा कि अब नवंबर माह चल रहा है, आज नवंबर की फर्स्ट डेट है, तो उसी के साथ साथ हम आपको जानकारी दे रहे हैं। ये वीडियो हम एक दो दिन में अपलोड करेंगे हमारे चैनल पर। तो आपके पौधे पर जैसे पत्तियां पीली पड़ रही हैं और ग्रोथ एकदम से रुकी हुई है, साथ ही साथ नई ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं है, फूल नहीं आते हैं, फल नहीं आते हैं, तो जैसे जो फरवरी में बाहर आती है आपके मौसमी के पौधे पर वे भी झड़ जाती है, आती है तो, या फिर आपके पौधे में कोई भी बाहर नहीं आती। तो उस सभी समस्याओं के निवारण के लिए आज ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। है हमारा पौधा आप देख सकते हैं, तीन वर्ष का मौसमी का पौधा है, लगभग हाइट छः फीट के आसपास है, छः से सात फीट इसकी हाइट है। इसमें इस समय हमने गुडाई कर दी है, तो आप अपने मौसमी के पौधे में इस समय गुडाई कर दें। गुडाई किस प्रकार करें तो उसकी जानकारी देंगे, साथ ही साथ वीडियो पर अंत तक बने रहें दोस्तों, क्योंकि gardening संबंधित नई नई वीडियो आपको मिलेंगी सिर्फ gardening Vishal के YouTube चैनल पर। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ हमारी वीडियो को शेयर करना ना भूलें दोस्तों। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं, जानकारी देते हैं आपको मौसमी के पौधे में गुडाई किस प्रकार करें। ये आप तना देख सकते हैं, मुख्य तने से लगभग एक फीट की दूरी आप छोड़ दें। एक फीट की हमने यहाँ पर दूरी छोड़ दी है, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। दूरी छोड़ने के बाद गहरी गुडाई कर दें। लगभग हमने बहुत ही गहरी गुडाई इस पौधे में कर दी है। ध्यान रखें, मोटी जड़ें हैं जो पौधे की, वे नहीं कटे, छोटी रूट्स हैं जो जाला टाइप की होती है उनको आप निकाल सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। इस प्रकार गुडाई कर दें और गहरी गुडाई करने के बाद चारों तरफ गहरी गुडाई कर दें, जैसा कि हमने कर दी है। उसी के साथ साथ लगभग इसमें ताव देना है आपको, 10 से 15 दिन का आप ताव दें अपने पौधे में, यानी सिंचाई आपको बिल्कुल रोक देनी है 10 से 15 दिन के लिए। उसी के साथ साथ आप एक कार्य और करें, सड़ी हुई गोबर की खाद निकालें लगभग 15 से 20 किलो। यदि आपके पास सड़ी हुई गोबर की खाद नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट का उपयोग भी दोस्तों यहाँ पर कर सकते हैं। तो यदि आप गोबर की खाद निकालेंगे तो आप जैसा कि उसमें हीट होती है तो उसको एक दो दिन ठंडा कर लीजिए, यानी छायादार जगह में रख दीजिए निकालने के बाद, और उसको आप अपने plant में चारों तरफ दे दीजिए। हम कल या परसों में सड़ी हुई गोबर की खाद अपने पौधे में डालेंगे।
उसी के साथ साथ जो महत्वपूर्ण बिंदु है दोस्तों, हम प्रत्येक वीडियो के माध्यम से आपको यह जानकारी दे रहे हैं। आप हमारे दूसरे चैनल पर जाकर वे संपूर्ण जानकारी भी देख सकते हैं। हमारे दूसरे चैनल की लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। एच एस पी किसान के YouTube चैनल पर भी आपको बहुत सी वीडियो मिल जाएंगी gardening संबंधित। तो आपको लेना है मस्टर्ड केक यानी सरसों की खली। सरसों की खली आप किस प्रकार प्रयोग करें अपने मौसमी के पौधे में, कितनी मात्रा में प्रयोग करें, तो वह भी जानकारी इसी ही वीडियो के माध्यम से हम आपको मिलने वाली है। जैसा कि आपने गुडाई कर दी है, गोबर की खाद भी आपने ले ली है, अब आपको सरसों की खली का इस्तेमाल करना है। यदि आपका पौधा पाँच वर्ष से कम उम्र का है, यदि पाँच वर्ष से ज़्यादा उम्र का है तो उसके हिसाब से अलग। यदि आपका पौधा पाँच वर्ष से कम उम्र का है तो आपको इसकी मात्रा लेनी है तीन सौ से चार सौ ग्राम प्रति पौधे के हिसाब से सरसों की खली लेनी है। यदि पाँच वर्ष से ऊपर का है तो आप इसको आधे किलो के आसपास यानी पाँच सौ ग्राम इसकी मात्रा कर सकते हैं। उसको किसी प्लास्टिक के पात्र में भर दें, लगभग पाँच लीटर पानी में उसको भिगो दें और छायादार जगह में रख दें कम से कम छः से सात दिन के लिए। सरसों की खली को जब आप छः से सात दिन के लिए रख देंगे तो उसके बाद जब आपने पौधे में लगभग पंद्रह दिन हो गए हैं गुडाई करे हुए, उसके पश्चात आप सड़ी हुई गोबर की खाद डाल दें और जो आपने मस्टर्ड के सरसों खली का घोल तैयार किया था उसको भी आप जैसे गोबर की खाद डाल दिए चारों तरफ पौधे में, ऊपर से उसको डाल दीजिए, उसमें और पानी ऐड करके ऊपर से मिट्टी की एक इंच लगभग इतनी परत आप चढ़ा दीजिए और फिर अपने पौधे में भरपूर मात्रा में सिंचाई कर दीजिए। नियमित रूप से सिंचाई करते रहें। सर्दियों का मौसम इस समय है तो आप 10 से 15 दिन में सिंचाई कर सकते हैं। उसी के साथ जैसा फ्लावरिंग का टाइम आ जाता है तो थोड़ी सिंचाई आप कम कर दें, उसकी डिटेल जानकारी भी हम लेकर आते रहेंगे हमारे gardening Vishal के YouTube चैनल से। तो इस यह कार्य करने से आपके पौधे की जो ग्रोथ रुक जाती है, साथ ही साथ आपके पौधे में फूल नहीं आते, फल नहीं आते, साथ ही साथ फूल तो आते हैं लेकिन झड़ जाते हैं, लगभग नब्बे परसेंट फल झड़ जाते हैं, आपके कोई भी फल नहीं बन पाता। तो ये सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। और फूल आते समय आप कौन से स्प्रे अपने पौधे पर करें तो उसके लिए भी हम जानकारी लेकर आएंगे। जब आपके मौसमी के पौधे में फूल आते हैं उस समय जनवरी फरवरी के माह में हम हुए जनवरी फरवरी मार्च के महीने महीने में हम वो जानकारी आपको देंगे वीडियो के माध्यम से। तो ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए आप जुड़े रहें हमारे gardening Vishal के YouTube चैनल से। वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय जवान जय किसान।